एक्सरसाइज टू पॉइंट फाइव देख रहे हैं, linear equation in one variable. इसमें ये लीनियर इक्वेशन है। लीनियर इक्वेशन का मतलब ये होता है कि जो x है, जो भी वेरिएबल है, उसकी पावर वन है। अगर आप x square करेंगे तो आगे आप पढ़ेंगे कि ये क्वाड्रेटिक हो जाती है, x की पावर n हो जाएगी तो ये पॉलिनोमियल हो जाएगा। तो वन वेरिएबल यानी केवल आपके पास एक वेरिएबल है। अगर मान लीजिए यहाँ पर प्लस वाई बाय फोर कर दूं मैं तो ये टू वेरिएबल हो जाएगा। यहाँ पर वेरिएबल मतलब एक ऐसी वैल्यू जो वेरी करेगी। अब इसको सॉल्व करते हैं। X by two minus one by five is equal to x by three plus one by four. X by three x by two को एक जगह ले जा सकते हैं, बाकी जो कांस्टेंट वैल्यूज है उसको यहाँ ले जा सकते हैं। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, x by three को यहाँ लाएंगे, माइनस हो जाएगा ये, वन बाय फाइव को यहाँ ले जाएंगे क्योंकि ये माइनस है तो यहाँ प्लस हो जाएगा। अब इनको सॉल्व करते हैं, ये होगा three x minus two x by six, ये होगा four plus five by twenty. ये three x minus two x होता है x, ये होगा फाइव प्लस फोर नाइन, और ये होगा x by six, ये होगा नाइन बाई ट्वेंटी। अब सिक्स को यहाँ ले जाते हैं, अब यहाँ ले जाएंगे तो इसको आप आप कैंसिल आउट करेंगे जिस भी वैल्यू से करना है आपको। जैसे ये टू थ्री ज़ा सिक्स करिए, टू टेन ज़ा ट्वेंटी, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, और कट नहीं सकता, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन बाई टेन। इसको वेरीफाई कर लेते हैं। जब x को सत्ताईस बाई दस रखेंगे, अब हम x को ट्वेंटी सेवन बाई टेन रखेंगे। यहाँ पे हमने ट्वेंटी सेवन बाई टेन रख दिया, यहाँ पर भी हमने ट्वेंटी सेवन बाई टेन रख दिया। अब कैंसिल आउट करेंगे, जो भी वैल्यू आपको मिलती है, ये यहाँ कुछ कैंसिल नहीं हो रहा है तो ये ट्वेंटी सेवन बाई ट्वेंटी आ जाएगा, ये आप देख पा रहे हैं। यहाँ पर माइनस वन बाई फाइव है, यहाँ पर आप थ्री नाइन ट्वेंटी सेवन तो नाइन बाई टेन हो जाएगा ये, nine by ten plus one by four. अब क्या करेंगे आप, इसको सॉल्व करते हैं। अगर आप इजी करना चाहते हैं तो यहाँ पांच वाले को इधर ले आइए, चार वाले को इधर ले आइए, थोड़ा सा इजी हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या बनेगा आपका, ट्वेंटी सेवन माइनस फोर ये वाले को ले आएंगे, माइनस फोर बाई ट्वेंटी, और ये वाले को यहाँ ले आएंगे, इस वाले को, तो eighteen plus five by twenty. अब यहाँ पर twenty seven minus four is twenty three, eighteen plus five is twenty three, यानी कि दोनों साइड हमारे बराबर हो गई। यही हमें प्रूव करना था कि लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों बराबर हो। अगला क्वेश्चन है, क्योंकि ये इसमें n देख रहे हैं, एक ही वेरिएबल है, हर जगह n ही देख पा रहे होंगे आप, इसीलिए ये लीनियर इक्वेशन है एक वेरिएबल की, n by two minus three n by four plus five n by six is equal to twenty one. इसको कैसे करेंगे हम, इसको करने के लिए हम क्या करेंगे, पहले इसका एल सी एम लेंगे। एल सी एम क्या आएगा इसका, बारह, बारह लेंगे तो अब यहाँ पर क्या होगा, टू सिक्स ट्वेल्व, तो सिक्स एन हो जाएगा, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व तो थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन एन हो जाएगा, फिर फाइव, और यहाँ पर क्या किस में जाएगा, यहाँ सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व और two into five is ten. अब six n minus nine n plus ten यानी कि सोलह minus nine that is seven, seven n by twelve equal twenty one. अब ट्वेल्व को इधर ले जाइए, यहाँ पर आप देखिए सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन कटेगा, three into twelve thirty six, n आपका थर्टी सिक्स आएगा। क्यों ना इसको वेरीफाई कर लिया जाए, यानी आप थर्टी सिक्स को आप एन की जगह थर्टी सिक्स रख लीजिए, यहाँ थर्टी सिक्स देखिए, यहाँ भी थर्टी सिक्स, यहाँ भी थर्टी सिक्स रखा। अब ये जो कैंसिल आउट हो सकता है उसे कैंसिल आउट करेंगे, ये अट्ठारह बन जाएगा। ये यहाँ पर फोर नाइन फोर थर्टी सिक्स, nine three ज़ा ट्वेंटी सेवन, ये बनेगा सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स, five six thirty, यानी कि ट्वेंटी वन यहाँ, और इसको हम करेंगे कंप्यूट तो twenty one L H S हो गया आर एच एस के बराबर। अगला क्वेश्चन कुछ इसी प्रकार का है। हम क्या करेंगे कि कांस्टेंट वाली को यहाँ ले आएंगे और एक्स जो भी वेरिएबल वाली वाली वैल्यू है यहाँ ले आएंगे, और बिल्कुल उसी तरीके से करेंगे जैसे अभी हमने पिछला क्वेश्चन किया। हमने सब जो x वाली वैल्यू है वो बाएं हाथ पे ले आए, बाकी जो कांस्टेंट वैल्यू है उसको दाएं हाथ पे ले आए। लाने के बाद हम क्या करेंगे, इनका लेंगे एल सी एम, इनका एल सी एम होगा छह। अब वन सिक्स बार जाएगा तो सिक्स एक्स यहाँ पर आएगा, थ्री टू ज़ा सिक्स, तो टू से मल्टीप्लाई करेंगे एट एक्स को, यानी कि सोलह एक्स। यहाँ पर टू थ्री ज़ा जाएगा तो इसका मतलब three into five fifteen x. इसको कंप्यूट करेंगे कितना आएगा, ये होगा फाइव एक्स। देख लीजिए fifteen minus sixteen is minus one, six minus one is five. यहाँ पर सेवनटीन माइनस फोर्टी टू करेंगे तो माइनस ट्वेंटी फाइव आएगा। अब ये कैंसिल आउट हो जाएंगे, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, ये देखिए five five twenty five, this will be cancelled out, x equal minus five. क्यों ना हम माइनस फाइव रख के देख लें, एक्स की जगह हर जगह माइनस फाइव माइनस फाइव और यहाँ पर माइनस फाइव रख देंगे। यहाँ पर क्या आएगा, पहले इसको सॉल्व कर लेते हैं। ये हो जाएगा आपका ये वाला minus five plus seven is minus ये two, this is not minus two, this is two. ये हो जाएगा five is forty, forty by three, ये माइनस और माइनस, ये और माइनस और ये माइनस वन मिलके प्लस हो जाएंगे, तो two plus forty by three. यहाँ पर आएंगे तो ये माइनस और माइनस मिलके प्लस हो जाएंगे, five five twenty five by two, twenty five by two को आपको जोड़ना है सेवेंटी फाइव सिक्स से। इसको जोड़ेंगे तो आपका सिक्सटी, ये three two six, six plus forty by three, यहाँ पर सत्रह, ये इसका एल सी एम ले लीजिए छः, यहाँ पर सत्रह प्लस टू थ्री सिक्स, यानी कि थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी फाइव को तो सेवेंटी फाइव आएगा, seventeen plus seventy five, six plus forty by three. दोनों को सॉल्व करिए, दोनों ही ये आपका फोर्टी सिक्स और ये थ्री, ये दोनों आपके लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड बराबर हो। इसको कैसे करेंगे, बहुत आसान तरीका है, ये सबसे इजी है। फाइव को यहाँ ले, इससे मल्टीप्लाई कर दीजिए, थ्री को इससे मल्टीप्लाई कर दीजिए। जब भी डिवीजन बाएं हाथ पे जाता है या दाएं हाथ पे जाता है तो मल्टीप्लाई होता है, यानी कि वन बाय एक्स जब इधर जाएगा तो ये ऊपर चला जाएगा, मल्टीप्लीकेशन में आ जाएगा। Division will be multiplication, multiplication अगर है तो ये यहाँ पर आना है तो डिवीजन में आएगा। तो हम क्या करते हैं, फाइव को इससे मल्टीप्लाई करते हैं, थ्री को इससे मल्टीप्लाई करते हैं, तो five x minus twenty five, three x minus nine. अब थ्री एक्स और फाइव एक्स को एक साथ ले जाइए, पच्चीस और नौ को एक साथ ले जाइए, ये आपका टू एक्स आएगा, ये आपका सोलह आएगा, यानी कि आपका एक्स आ गया सोलह बटे दो, that is eight. Verify कर लेते हैं, एक्स की जगह आठ रख लेते हैं, eight minus five by three, eight minus three by five, दोनों जगह three by three, five by five दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे, वन वन, यानी कि वन इक्वल टू वन। अगला क्वेश्चन है three t minus two by four minus two t plus three by three is equal to two by three minus t. इसमें हमें क्या करना होगा, सबसे पहले हम इसको इस तरीके से करेंगे कि सब टी वालों को एक साथ ले आइए, यानी कि आपको केवल इसको यहाँ लाना पड़ेगा, टू बाई थ्री दाएं यहाँ पे रहने दीजिए। अब जब ये इसको ले आएंगे तो इसका एल सी एम ले लीजिए, एल सी एम क्या होगा, फोर थ्री और इसके नीचे वन है, ट्वेल्व एल सी एम आएगा, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, तो इसको आप थ्री से मल्टीप्लाई करके यहाँ रखेंगे, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, फोर से मल्टीप्लाई करके यहाँ रखेंगे, यहाँ पर क्या है ट्वेल्व, तो ट्वेल्व टी लिखेंगे। इसको सॉल्व करिए, इसको सॉल्व करके बोलेंगे थ्री थ्री ज़ा नाइनटी, थ्री टू ज़ा सिक्स, फोर टू ज़ा एट, क्योंकि माइनस साइन है तो अंदर माइनस आएगा, माइनस फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ओके। अब ये ट्वेल्व यहाँ आएगा। अब इनको सॉल्व कर लीजिए, ninety minus eight t plus twelve t, ये होता है तेरह टी, और जो कांस्टेंट है छह और बारह, माइनस सिक्स और माइनस ट्वेल्व होगा माइनस अट्ठारह, ये दो बाई टी, तो ये यहाँ पर बारह है। अब क्या करिए, इसको यहाँ ले जाइए, इसको यहाँ ले जाइए, दोनों को मल्टीप्लाई कर लीजिए, तो three into thirteen t minus eighteen आएगा, बारह इंटू टू यानी कि चौबीस आएगा। यहाँ पर होगा three into thirteen t and three यानी कि thirty nine t minus three into eighteen is fifty four. अब आप फिफ्टी फोर को इधर ले जा सकते हैं, थर्टी नाइन टी को यही रखिए, यानी कि यहाँ पर आपको सेवेंटी एट मिलेगा। दोनों साइड को थर्टी नाइन से डिवाइड कर दीजिए, क्या मिलेगा आपको टू।
क्यों ना वेरीफाई कर लिया जाए, टी की जगह टू रख दीजिए जहां जहां आपको टी टू दिख रहा है। अब यहाँ पर six minus two by four, ये फोर बाय फोर यानी कि वन आएगा, seven minus seven by three, यहाँ पर माइनस फोर बाय थ्री, दोनों साइड देखेंगे minus four by three minus four by three आपका उत्तर आएगा, यानी कि लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों एक है। इसमें भी यही करना है हमको। पहले तो हम क्या करते हैं कि एक साइड ले लें या फिर हम एक काम करते हैं इसमें सबसे पहले इस m को m by one है, ये m minus one by two को इसको अलग से लिख दिया जाए और m minus two by three को यहाँ ले आते हैं। वही हमने यहाँ पर किया, m वाले टर्म्स एक जगह आ गया, बाकी कांस्टेंट टर्म जो वन है उसको हमने यही रहने दिया। चलिए हम यहाँ सिक्स, इसका वन टू और थ्री का एल सी एम लेते हैं सिक्स, अभी एक सिक्स, तो यहाँ सिक्स एम मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ पर टू थ्री से six, three m minus one हो जाएगा, यहाँ थ्री टू सा सिक्स यानी टू एम माइनस टू से मल्टीप्लाई होगा। अब इसको जरा खोल देंगे, थ्री एम माइनस, क्योंकि माइनस थ्री एम और माइनस माइनस प्लस यानी कि minus three m plus three, इसको खोल देंगे टू एम और माइनस फोर, ये भी हो गया। एम एम और एम को जोड़ देंगे यानी कि six minus three plus two that is five m, three minus four is minus one, ये हो जाएगा। अब छह बचा, यहाँ पर वन बचा, छह को इधर ले जाइए, m minus five m minus one equal to six, one को यहाँ ले जाइए क्योंकि हमको एम एक साइड रखना है, बाकी वैल्यूज यहाँ रखनी है। कितना हो गया ये छह प्लस एक इज सात, five m equal to six plus one यानी कि five m one, five m हो गया सात, एम हो जाएगा सात बटे पाँच। क्यों ना हम एम को रख के देख लें, यहाँ पर एम को रख के देखेंगे तो m minus m minus one by two, one minus m minus one by three, okay minus two by three. M की जगह सेवन बाय फाइव रख दीजिए, यहाँ भी सेवन बाय फाइव, यहाँ भी सेवन बाय फाइव, इसको सॉल्व करिए, सेवन बाय, इसको अलग से करिएगा तो ये आपका ये आएगा seven minus five by five, इसको भी अलग से करिएगा सेवन माइनस ये फाइव टू से टेन बाय फाइव, ये कितना होगा टू बाय फाइव, तो टू ऊपर लिख लीजिए, फाइव को नीचे ले जा लीजिए, seven minus ten by five ये क्या होगा minus three by five, five को नीचे ले जा लीजिए, माइनस थ्री को ऊपर रख लीजिए, माइनस और माइनस प्लस होता है तो ये प्लस हो जाएगा, थ्री और थ्री कैंसिल हो जाएंगे, यहाँ one plus one by five आ जाएगा। यहाँ पर क्या होगा टू और टू को कैंसिल आउट कर दीजिए क्योंकि ये seven minus one by seven by five minus one by five है तो ये तो नीचे सेम है, सेवन माइनस वन कर दीजिए, ये सिक्स बाय फाइव हो जाएगा, ये आपका फाइव प्लस वन यानी फाइव इंटू यहाँ पर फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे फिर प्लस वन करेंगे बाय फाइव यानी कि सिक्स बाय फाइव, दोनों साइड आपको सिक्स बाय फाइव मिल गए, left hand side equal to right hand side. अब यहाँ पर क्या करेंगे इस वाले में, इसमें सिंप्लीफाई करना है तो पहले तो मल्टीप्लाई कर दीजिए, सबसे इजी तरीका, पहले तो अंदर मल्टीप्लाई कर दीजिए थ्री टी माइनस नाइन और टेन टी प्लस फाइव। अब ये मल्टीप्लिकेशन के बाद आपको ये मिल जाएगा, टी को एक जगह ले जा लीजिए, माइनस नाइन को इधर ले आइए, थ्री टी, अब जब माइनस ये जब टेन इधर आएगा तो माइनस टेन टी हो जाएगा, जब नाइन यहाँ आएगा तो प्लस हो जाएगा। ये क्या होगा, क्योंकि मैंने आपको बताया था जहाँ माइनस और प्लस होते हैं वहाँ आपको माइनस करना होता है, तो टेन को थ्री से माइनस करिए क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा सेवन, और आपको साइन किसका रखना है, बड़े वाले का रखना है, माइनस टेन माइनस सेवेंटी हो जाएगा। पांच प्लस नौ होता है चौदह। अब माइनस सेवन को इधर ले जा लीजिए, माइनस सेवन ऊपर हो माइनस नहीं, ऊपर माइनस हो नीचे माइनस हो कोई दिक्कत नहीं है, ऊपर नीचे एक ही बात होती है। Fourteen by seven, seven two fourteen यानी कि माइनस टू। चलिए आप आप टू वैल्यू रखते हैं, यहाँ पर टू यहाँ रख दिया आपने, माइनस टू यहाँ पर भी माइनस टू रख दिया, और हम देखेंगे यहाँ पर माइनस, ये माइनस टू और माइनस फाइव होता है, माइनस थ्री होता है माइनस फाइव, या two into minus two is minus four, minus four plus one is what minus three, ये होगा माइनस फिफ्टीन, ये होगा फाइव थ्री फिफ्टीन यानी कि माइनस फिफ्टीन, दोनों साइड माइनस फिफ्टीन आपको मिल गई।
अगला क्वेश्चन है, इसमें भी इसी तरीके से करना है। पंद्रह को अंदर मल्टीप्लाई कर दीजिए, पहले टू को अंदर मल्टीप्लाई कर दीजिए, फिर फाइव को अंदर मल्टीप्लाई कर दीजिए, फिर सारे टर्म एक साथ कर दीजिए, वाई के एक साथ और बाकी उधर। तो हम क्या करेंगे, fifteen y minus sixty minus two y और प्लस एटीन, क्योंकि माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। इस तरीके से फाइव वाई और यहाँ पर thirty, five y plus thirty, क्यों ना वाई को एक साथ कर लिया जाए तो वाई क्या मिलेगा, पंद्रह माइनस दो प्लस पाँच that is eighteen, minus sixty plus eight plus eighteen plus thirty क्या होगा, माइनस ट्वेल्व। बारह को इधर ले आइए, बारह को इधर ले आए, दोनों साइड को अठारह से डिवाइड कर दीजिए, यानी बारह बटा अठारह, यानी कि इसको ये हो जाएगा six two twelve, six three eighteen, यानी वाई वाई आपका आ गया दो बटे तीन। ओके, अब इसको वेरीफाई कर लेते हैं, वाई की जगह दो बटे तीन रख दीजिए, वाई की जगह दो बटे तीन, दो टू बाई थ्री और टू बाई थ्री, ये क्या आ जाएगा आपका। इसको आप सॉल्व करेंगे आप two minus twelve by three, इसको सॉल्व करेंगे two minus nine three twenty seven by three, यहाँ सॉल्व करेंगे आप two plus eighteen by three. Okay, two minus twelve होगा minus ten, two minus twenty seven होगा minus twenty five, two plus eighteen होगा ट्वेंटी, यानी कि इसको सब सॉल्व करेंगे तो थ्री फाइव फिफ्टीन कर लीजिए, इसको माइनस फिफ्टी आ जाएगा। इसको सॉल्व नहीं कर पाएंगे, माइनस माइनस प्लस कर दीजिए, तो ये फिफ्टी बाई थ्री बनेगा, फिफ्टी बाई थ्री। यहाँ पर भी नहीं कट, कुछ कैंसिल आउट हो रहा था, हंड्रेड बाई थ्री। अब ये तीनों को अगर ऐड करना है तो आप पहले तो इन दोनों को कर दीजिए, क्योंकि ये बहुत ईजी है, नीचे बेस सेम है, बेस आपका सेम है, यानी कि आप वन फिफ्टी बाई थ्री लेंगे, थ्री फाइव से फिफ्टीन कट जाएगा, अभी फिफ्टी हो गया, ये माइनस फिफ्टी हो गया, दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे, जीरो इक्वल टू जीरो, यानी कि आपका L H S equal to R H S correct है। इसमें भी ऐसे करेंगे, पहले इसको अंदर मल्टीप्लाई कर दीजिए, इसको अंदर मल्टीप्लाई कर दीजिए, माइनस और साइन का ख्याल रखिएगा, यहाँ भी अंदर मल्टीप्लाई कर लीजिए, फिर एक एक जगह ले जाएंगे, तो ये हो जाएगा फिफ्टीन जेड, ये हो जाएगा ट्वेंटी वन, ये हो जाएगा माइनस एटीन जेड, ये हो जाएगा twenty two, minus minus plus, ये हो जाएगा दाएं हाथ पे आ गया, ये हो जाएगा eight four thirty two z, ये माइनस साइन रहेगा, और ये हो जाएगा फिफ्टी टू और ये माइनस सेवेंटी। जेड को एक साइड कर लीजिए और आ, ये जो दूसरी वैल्यू उसको एक साथ कर लीजिए, लेकिन पहले हम यहाँ पर फिफ्टीन जेड और एटीन जेड को भी कर लेते हैं, ये माइनस थ्री जेड आएगा। अब माइनस ट्वेंटी वन और ट्वेंटी टू यहाँ पर वन आ गया, तो क्या करेंगे, थर्टी टू को आप यहाँ ले जाएंगे, वन को यहाँ ले जाएंगे, माइनस थ्री और माइनस थर्टी टू कितना होता है, क्योंकि मैंने बताया था अगर माइनस साइन हो दोनों या प्लस साइन हो दोनों तो आप क्या करेंगे, दोनों को जोड़ देंगे और बड़े का साइन रख देंगे, तो थर्टी टू और थ्री हो गया thirty five z, minus sixty nine और माइनस वन में दोनों को जोड़ेंगे और बड़े का साइन रख देंगे, यानी कि minus seventy, minus minus cancel out हो जाएगा, जेड होगा सेवेंटी बाय थर्टी फाइव, इसको कैंसिल आउट कर दीजिए, टू हो जाएगा। इसको हम वेरीफाई कर लेते हैं, जेड की जगह दो रख लेते हैं हर जगह, ये दो, ये दो और ये दो। अब क्या आएगा, five two ten, ten minus seven is three, nine two eighteen, eighteen minus eleven is seven, eight two sixteen, sixteen minus thirteen is three. अब ये वैल्यू आ गई, three two nine, seven two fourteen, four two twelve और सेवनटीन। इन दोनों को वेरीफाई करिए, दोनों साइड माइनस फाइव आएगा, L H S equal to R H S. एक और क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, इसमें सिंप्लीफाई करना है। यहाँ पर थोड़ी सी आपको जो वैल्यू मिल रही है वो डेसिमल वैल्यू मिल रही है अब आपको, यानी कि फ्रैक्शनल वैल्यू मिल रही है।
तब मल्टीप्लाई करिए प्रॉपर जैसे आप हम करते हैं, इसको ऐसे करिए, इसको ऐसे करिए, इसको ऐसे करिए, इसको ऐसे करिए, यानी कि पॉइंट टू फाइव को हम फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन एफ आएगा। अब डेसिमल जरूर लिखिएगा, वन वन की वन पॉइंट जीरो जीरो की जगह वन नहीं लिखेंगे, केवल वन पॉइंट जीरो जीरो लिखेंगे क्योंकि डेसिमल की वैल्यू है। पॉइंट टू फाइव को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो minus zero point seven five, point zero five को टेन एफ से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका पॉइंट फाइव जीरो एफ। अब पॉइंट जीरो फाइव को आप नाइन से करेंगे तो minus zero point four five. F F को एक जगह ले जाते हैं, यहाँ पर जाएगा तो ये प्लस, ये प्लस था तो यहाँ माइनस हो जाएगा। पॉइंट सेवन फाइव को यहाँ ले जाइए तो प्लस हो जाएगा। अब यहाँ पर बनेगा आपका पॉइंट फाइव एफ, यहाँ पर बनेगा आपका point seven five minus point four five यानी कि पॉइंट थ्री। दोनों को पॉइंट फाइव जीरो से डिवाइड कर दीजिए दोनों साइड को। अब ये आपका point three by point five zero, ये सॉल्व करेंगे तो आपका पॉइंट सिक्स आएगा। थोड़ा चेक कर लेते हैं, एफ की जगह पॉइंट सिक्स रख लेते हैं, एफ की जगह point six, four into point four into point six is two point four, ten into point six is six, तो टू पॉइंट फोर को माइनस थ्री से करेंगे तो माइनस जीरो पॉइंट सिक्स आएगा, सिक्स को माइनस सिक्स को नाइन से माइनस करेंगे तो माइनस थ्री, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो minus zero point one five zero, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो minus zero point one five zero, जो हम चाहते थे दोनों side L H S equal to R H S. तो ये एक और एक्सरसाइज की हमने Class VIII की। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी आप सभी की।